MP board, MP board के बच्चे ध्यान दें, 12th physics का जो हमारा हम मॉडल पेपर यहाँ आपको देने जा रहे हैं, इस मॉडल पेपर को आप अच्छे से तैयार करें और इस पैटर्न को समझें, क्योंकि प्रश्न पत्र कभी भी हवा में नहीं बनता, ध्यान रखिए, उसका अपना एक पैटर्न होता है और उस पैटर्न को आपको समझना बहुत ज़रूरी है इस बार की एग्जाम के लिए। तो चूंकि रिड्यूस सिलेबस है, ब्लूप्रिंट आपके लिए नया रहा, तो प्रश्न पत्रों का अभ्यास करना आपको बहुत ज़रूरी है और बहुत महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ मैं ये आपको जो क्वेश्चन पेपर है लेकर आया हूं। तो सबसे पहले इसमें आपके सामने होगा इस 70 नंबर के पेपर में बहुविकल्पी प्रश्न आएंगे 5 अंक के, और इसका पैटर्न समझिए कि लाइन से यूनिट 1 से लेकर यूनिट 5 तक के प्रश्न इसमें रहेंगे। यूनिट 1 आपकी स्थिर विद्युत है, उसमें आपका एक प्रश्न रहेगा बहुविकल्प में, मल्टीपल चॉइस में, एक कूलाम आवेश में इलेक्ट्रॉनों की संख्या, तो आप उस संख्या को बता सकते हैं कि six point two five into ten to the power eighteen electron. उसके बाद में उसके उसका उसके बाद में फिर जो है धारा विद्युत से जो यूनिट 2 है उससे एक प्रश्न आपका बहुविकल्पी में रहेगा। वो इस टाइप का हो सकता है कि एक तार का विशिष्ट प्रतिरोध किस बात पर निर्भर करता है, तो तार का विशिष्ट प्रतिरोध किस पर निर्भर करता है, पदार्थ पर निर्भर करता है। उसके बाद में एक प्रश्न आपका यूनिट 3 से बहुविकल्प में रहेगा, जो कि आपकी धारा का चुंबकीय प्रभाव है और एक गतिमान आवेश उत्पन्न करता है, तो ध्यान रखिएगा विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र दोनों। एक ऑब्जेक्टिव आपका हो सकता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण से जो आपका बहुविकल्पी होगा, और आपका ये जैसे अन्योन्य प्रेरकत्व का मात्रक है तो आप लिखेंगे हेनरी। और विद्युत चुंबकीय तरंगों में, अब ये विद्युत चुंबकीय तरंगें हमारी यूनिट 5 है, तो ये यूनिट 1 से लेकर 5 तक के बहुविकल्पी प्रश्न प्रश्न क्रमांक 1 में रहेंगे। और यूनिट 5 में विद्युत चुंबकीय तरंगों में सर्वाधिक आवृत्ति किसकी है, तो गामा किरणों की या गामा रेस की सर्वाधिक आवृत्ति। तो बहुविकल्पी प्रश्न में ध्यान रखिएगा, लाइन से यूनिट 1 से लेकर यूनिट 5 तक एक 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 प्रश्न सारी यूनिट से आपका बहुविकल्पी प्रश्न इस बार आएगा एग्जाम में ब्लू प्रिंट के मुताबिक। फिर आप आपका अभी रिक्त स्थान में देखते हैं हम, तो रिक्त स्थान के लिए ध्यान रखिएगा कि रिक्त स्थान में यूनिट 2 से लेकर यूनिट 6 तक एक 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 प्रश्न रहेगा। जैसे किरचॉफ का प्रथम नियम किसके अनुकूल है, या ये यूनिट 2 का प्रश्न है। स्रोत से असीमित दूरी पर कौन सा तरंगाग्र बनता है, ये आपका एक क्वेश्चन हुआ जो यूनिट 6 का है। उसके बाद में एक आपका आदर्श अमीटर का प्रतिरोध कितना होता है, ये यूनिट 3 का प्रश्न है। ठीक है, 2 से 6 मैं बता रहा हूँ, विद्युत चुंबकीय तरंगे रिक्त स्थान के कैसी होती है, उसकी प्रकृति कैसी होती है। और एक क्वेश्चन जो है आपका हो गया कि एक संधारित्र कौन सी धारा को रोक देता है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो यूनिट 2 से लेकर यूनिट 6 तक के ये रिक्त स्थान है। किरचॉफ का प्रथम नियम हमें पता है कि ये आवेश संरक्षण के नियम के अनुकूल है, स्रोत से असीमित दूरी पर समतल तरंगाग्र बनता है। एक आदर्श अमीटर का प्रतिरोध जो है वो शून्य होता है। विद्युत चुंबकीय तरंगे जो है हमें पता है वो अनुप्रस्थ होती है और एक संधारित्र दिष्ट धारा को रोक देता है। तो यूनिट 2 से लेकर यूनिट 6 तक एक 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 प्रश्न रिक्त स्थान में आएगा। यूनिट 6 आपकी है तरंग प्रकाशिकी, ठीक है, जो तरंग प्रकाशिकी का एक प्रश्न मैंने यहाँ पर दिया है। यूनिट 1 से लेकर 5 तक के प्रश्न बहुविकल्प में, यूनिट 2 से लेकर 6 तक के प्रश्न रिक्त स्थान में, आप ध्यान रखिएगा।
आगे बढ़ेंगे, अब एक वाक्य में हमारे हैं तो एक वाक्य के जो प्रश्न रहेंगे उसमें आप ध्यान रखिएगा कि एक वाक्य के जो उत्तर देने के प्रश्न रहेंगे वो यूनिट सात से दो प्रश्न रहेंगे। यूनिट सात मतलब हम जानते हैं द्रव्य विकिरण की द्वैत प्रकृति, इसमें आपसे आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत समीकरण लिखने को पूछा जा सकता है। कार्यफलन किसे कहते हैं, देखिए दो प्रश्न हो गए। और यूनिट आठ परमाणु से भी दो प्रश्न रहेंगे कि प्रथम परमाणु मॉडल किस वैज्ञानिक ने दिया है ना, जिसको हम प्लम पुडिंग मॉडल भी कहते हैं, है ना, या नाभिक का आकार कितना होता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन जो है आपके यूनिट यूनिट आपके आठ से दो प्रश्न इस तरीके। सार्वत्रिक गेट कौन कौन से हैं, तो ये यूनिट नौ का आपका प्रश्न बन जाएगा। तो यूनिट आपकी हो गई सात, आठ और नौ, इन तीन यूनिट से सात से दो, आठ से दो और नौ से एक, इन तीन यूनिट से पांच प्रश्न एक वाक्य में उत्तर के आपके एग्जाम में इस बार संभावित हैं। उसके बाद में अब आप आएंगे सही जोड़ी बनाने पर, तो जो सही जोड़ी बनाने का प्रश्न रहेगा उसमें आप ध्यान रखिएगा कि यूनिट तीन, सात, आठ और नौ, यूनिट तीन से एक प्रश्न रहेगा, यूनिट तीन मतलब ये चुंबक वाला है ना। फिर यूनिट सात से एक प्रश्न रहेगा जिसमें आपका ये आइंस्टीन समीकरण, कार्यफलन, इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तापायनिक उत्सर्जन ये सब रहता है। और फिर यूनिट नौ से एक प्रश्न रहेगा जिसमें आपका जो ठोस एवं अर्धचालक युक्तियों वाला जो आपका पार्ट है जिसमें गेट्स वगैरह है। और यूनिट आपकी जो है वो आठ से इसमें आपके दो प्रश्न रहेंगे परमाणु वाले चैप्टर से। तो जैसे जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है छोटा दंड चुंबक चुंबकीय द्विध्रुव की तरह करता है। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट जो है वो ऊर्जा है one point six into ten to power minus nineteen joule के लिए होता है। धातुओं का वर्जित ऊर्जा अंतराल जीरो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। और लाइमन श्रेणी हमें पता है पराबैंगनी क्षेत्र में होती है जो अदृश्य क्षेत्र होता है, और बामर श्रेणी होती है दृश्य क्षेत्र में। तो ये इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। अब आपका अब अब जो जो ये यूनिट तीन, सात, आठ और नौ से प्रश्न थे। अब मैं आपको जो क्वेश्चन है उन पर लेकर आता हूं। तो क्वेश्चंस में आप देखिए, क्वेश्चंस में रहेगा प्रश्न क्रमांक पांच से चौदह तक के प्रश्न आपके दो अंक के रहेंगे पेपर में। प्रश्न क्रमांक पांच से चौदह तक के प्रश्न दो अंक के रहेंगे और इसमें ध्यान रखिएगा कि ये यूनिट दो से दो प्रश्न इसमें आने वाले हैं। अब दो अंक के दो प्रश्न कौन से हो सकते हैं, तो ओम का नियम पूछ सकते हैं, प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक उसके अथवा में पूछे जा सकते हैं, या विद्युत वाहक बल और विभवांतर में दो अंतर लिखवा ले और उसके अथवा में कह दे कि विभव मापी वोल्ट मीटर से क्यों श्रेष्ठ है। तो ये यूनिट दो से दो प्रश्न होंगे। उसके बाद में होंगे यूनिट तीन, यूनिट तीन मतलब आपकी चुंबक वाली, यूनिट दो तो धारा विद्युत थी, यूनिट तीन चुंबक वाली से आप ध्यान रखिएगा तीन प्रश्न परीक्षा में आने वाले, मतलब कुल मिलाकर छह प्रश्न। तो यहाँ दो दो अंक में आपको सबसे ज्यादा प्रश्न यूनिट तीन के ही दिखेंगे। तो धारा मापी में चुंबक के ध्रुव अवतल बेलनाकार क्यों कटे होते हैं, ये इस टाइप का रीजनिंग का कोई प्रश्न जिसमें नरम लोहे का क्रोड क्यों रखते हैं, इस टाइप के प्रश्न जो होते हैं। और उसके अथवा में अब मैं कह रहा हूँ एम्पियर का परिपथी नियम लिखिए मैंने दिया है। फिर प्रश्न क्रमांक आठ बायोसेवर्ट का नियम या उसके अथवा में लॉरेंज बल किसे कहते हैं, कब अधिकतम और कब न्यूनतम होता है। प्रश्न क्रमांक नौ अमीटर और वोल्ट मीटर में दो अंतर लिखिए, धारा मापी की सुग्राहिता से आप क्या समझते हैं, ये इसके अथवा में यहाँ ये प्रश्न रहेगा। तो आपका ये देखिए प्रश्न क्रमांक पांच और छह मैंने कहा यूनिट दो से दो और सात आठ नौ यूनिट तीन से तीन। अब यूनिट चार से भी दो प्रश्न पूछे जाएंगे।
दो दो नंबर में। तो हो सकता है प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा में अंतर, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, और लेंज का नियम पूछा जा सकता है। या रीजनिंग में ट्रांसफार्मर के क्रोध पटलित क्यों बनाए जाते हैं, या चुंबकीय फ्लक्स क्या है। तो ध्यान रखिएगा इस यूनिट से दो प्रश्न आने वाले हैं। कौन सी यूनिट से? यूनिट चार से दो प्रश्न आएंगे। उसके बाद में फिर अब अब जितनी यूनिट बची, यूनिट पांच, छह और सात, इनसे एक एक प्रश्न है ना। तो देखिए यूनिट पांच में बहुत महत्वपूर्ण रूप से एक रीजनिंग का प्रश्न बन सकता है कि यदि पृथ्वी पर वायुमंडल नहीं होता तो उसका पृष्ठीय ताप वर्तमान ताप की तुलना में कैसा होता, या विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम में सबसे अधिक और सबसे कम आवृत्ति की तरंगें कौन सी। तो आपको यहाँ पे विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का जो पूरा स्वरूप है उस पूरे स्वरूप को पढ़ लेना चाहिए, उसमें सारी तरंगों के नाम आपको पढ़ लेना चाहिए, तो उससे आपको आइडिया हो जाएगा कि आवृत्ति के क्रम में वो किस तरीके से सबसे अधिक और सबसे कम आवृत्ति किसकी है। तो ये आपका यूनिट पाँच से एक प्रश्न हुआ। अब यूनिट छः से भी एक प्रश्न रहेगा। तो यूनिट छः से एक प्रश्न आपका है, कला संबद्ध स्रोत किसे कहते हैं, ये आपका हो गया। या कम ऊंचाई पर उड़ते वायुयान से टीवी स्क्रीन के चित्र हिलते हैं, तो ये आपका जो तरंग प्रकाशिकी है उससे संबंधित एक छोटा प्रश्न परीक्षा में दो नंबर का आएगा। और यूनिट सात से एक प्रश्न आएगा। अब सात में क्या है, सात में भी द्रव्य विकिरण की द्वैतीय प्रकृति, उसमें बहुत छोटे छोटे प्रश्न बनते हैं। तो मैं तापायनिक उत्सर्जन और देहली आवृत्ति पर मैंने यहाँ प्रश्न बनाया है, और और भी इसमें इससे रिलेटेड छोटे छोटे प्रश्न बनते हैं। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मेरी ओर से यहाँ पर आपके दो अंक के प्रश्न है। अब जो तीन अंक के प्रश्न है उस पर ध्यान दीजिएगा कि प्रश्न क्रमांक पंद्रह से उन्नीस तक तीन अंक के प्रश्न परीक्षा में आएंगे। प्रश्न क्रमांक पंद्रह से उन्नीस तक तीन अंक के प्रश्न आएंगे, और ये आएंगे यूनिट एक, दो, छह और आठ से। अब यूनिट एक से एक प्रश्न रहेगा, तो वो एक प्रश्न देख लीजिए, समविभव पृष्ठ के गुण लिखिए अथवा धारिता किसे कहते हैं, इसको प्रभावित करने वाले कारक, क्योंकि तीन अंक में छोटा प्रश्न यहाँ पूछा जाएगा, कुलाम के नियम टाइप, इस टाइप का क्वेश्चन। और यूनिट जो आपकी दो रहेगी उससे दो प्रश्न रहेंगे, तो ध्यान रखिएगा दो में बहुत ज्यादा प्रश्न है यहाँ पे, तो दो में दो प्रश्न है, इसलिए आपको याद रखना है। व्हीटस्टोन सेतु का प्रतिबंध, अनुगमन वेग और धारा घनत्व धारा में संबंध, ये एक तीन नंबर में हो सकता है, या प्रतिरोधों का श्रेणीक्रम समूहन, या सेल के आंतरिक प्रतिरोध का सूत्र। तो आप यहाँ याद रखिएगा कि यहाँ से तीन तीन नंबर के दो प्रश्न बनने वाले हैं, इसलिए कुल मिलाकर चार प्रश्न पेपर में आने वाले हैं। तो यहाँ ज़्यादा प्रश्न बनते हैं तीन तीन नंबर के, तो इनकी तैयारी आप अच्छे से करके जाइएगा। फिर यूनिट छः में वही आपकी तरंग प्रकाशिकी के अंदर आपको जो है एक प्रश्न बनना है, तो व्यतिकरण और विवर्तन में तीन अंतर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और हाइगेन का द्वितीयक तरंगिका का सिद्धांत मेरी ओर से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। फिर उसके बाद में आप अगर आप यूनिट आठ पर आएंगे तो बोहर का परमाणु मॉडल और इसकी कमियां, और रदरफोर्ड का अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग, प्रेक्षण और निष्कर्ष, ये तीन नंबर में आपको एग्जाम में संभावित है। इसमें रदरफोर्ड मॉडल और उसकी कमियां भी आप तैयार करके चलिएगा। तो चलिए अब ये हो गया आपका तीन अंक के प्रश्न। अब मैं आ रहा हूं सीधे सीधे पांच अंक के प्रश्न जो आपको परीक्षा में बहुत अच्छे अंक और उत्तीर्ण होने में भी मदद करेंगे।
तो पांच अंक के प्रश्नों में आप ध्यान रखिएगा कि यूनिट एक में जो है आपका यूनिट एक से एक प्रश्न आने वाला है पांच नंबर का। तो इसमें मैंने रखा है संधारित्रों का समांतर और श्रेणीक्रम संयोजन समझाओ या गॉस प्रमेय लिखिए एवं सिद्ध कीजिए। गॉस प्रमेय मेरी दृष्टि से बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा और संधारित्रों में एक समांतर और श्रेणीक्रम समूहन आप तैयार करके जाएं मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न के रूप में। और जो इसके बाद प्रश्न मैंने कहा यूनिट एक से हो गया, अब यूनिट चार से, यूनिट चार से भी एक प्रश्न आएगा पांच अंक का। तो प्रत्यावर्ती धारा डायनामो का जो रचना, कार्यविधि, सिद्धांत, चित्र वगैरह सारा तैयार करके जाइएगा और एलसीआर परिपथ आप पूरा कंप्लीट करके जाइए पांच अंक में। तो पांच अंक की स्ट्रेंथ में बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न रहेगा। और उसके बाद मैं कहूँगा यूनिट नौ से, तो यूनिट नौ मतलब आपका बाईसवां प्रश्न बनेगा। बीस से बाईस तक पांच अंक के तीन बाईस प्रश्न कुल परीक्षा में आने वाले हैं। तो पूर्ण तरंग दृष्टिकारी की कार्यविधि आ, मतलब पूरी आपको समझाना है, सिद्धांत, कार्यविधि, रचना वगैरह चित्र सहित। और उसके अथवा में मुख्य लॉजिक गेट, उनका संकेत, सत्यता सारणी और बुलियन समीकरण। मेरी एडवाइस है पांचों लॉजिक गेट के संकेत, सत्यता सारणी और बुलियन समीकरण आप तैयार करके जाइए, आपका प्रश्न नहीं पिटेगा। तो मेरे हिसाब से तो ये मोस्ट आईएमपी आपका पहला प्रैक्टिस पेपर है। अभी से इसको आप तैयार कीजिए और बहुत अच्छे से इसको प्रिपेयर करके और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसकी तैयारी कीजिए। और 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 आवश्यक हुआ तो मैं एक एक प्रैक्टिस पेपर, दो प्रैक्टिस पेपर आपके साथ और शेयर करूंगा, लेकिन सबसे पहले आपको ये प्रैक्टिस पेपर तैयार करना चाहिए जो परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर किसी प्रश्न का उत्तर आपको इसमें नहीं मिलता है, आधा अधूरा मिलता है, तो आप क्या कीजिए, सीधे चैनल पर जाइए और चैनल पर जाकर आप प्लेलिस्ट में जाकर 12th फिजिक्स की हर एक यूनिट की प्लेलिस्ट से आप इन प्रश्नों के उत्तर भी पा सकते हैं, समझ भी सकते हैं। ये मेरी ओर से आपकी एक मदद होगी। धन्यवाद।